आज ही डाउनलोड कीजिए सत्याधी शर्मा क्लासेस का मोबाइल एप्लीकेशन। साथ ही में महिला पर्यवेक्षक, MPPSC, MPSI, दिल्ली पुलिस और राज्य और केंद्र की विभिन्न परीक्षाओं के पास करने के लिए सत्याधी शर्मा क्लासेस के मोबाइल एप्लीकेशन पर आइए। मोबाइल एप्लीकेशन के सभी वीडियो कोर्सेज मेरे नाम का कूपन कोड शेखावत सर 20 इसका यूज कीजिए और पाइए 20% डिस्काउंट शर्मा के किसी भी वीडियो कोर्स पर। आपकी सफलता ही हमारा लक्ष्य। अब चलते हैं।
चलिए, नमस्कार, गुड इवनिंग, स्वागत है आप सभी का सत्याधी शर्मा परिवार के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। फटाफट से ज्वाइन हो जाइए और लिंक को शेयर कर दीजिए। सभी का स्वागत है। प्रीति कुशवाहा, शिवानी, गिरीश, सचिन शुक्ला, मिस ठाकुर, जियापाल, प्रियंका, विनोद, ठीक है, सपना, विनोद, संजय, सभी का स्वागत है। फटाफट से ज्वाइन हो जाइए और क्लास को स्टार्ट करते हैं। उर्मिला चौहान, ठीक है, चलिए भैया, ठीक है, चलो शुरू करते हैं। चलो फटाफट से ज्वाइन हो जाइए। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। और पहला क्वेश्चन है आपके सामने, ये बताओ कैरोटीन डैश में पाया जाता है। कैरोटीन किसमें पाया जाता है? चलिए पहला क्वेश्चन है आपके सामने, कैरोटीन किसमें पाया जाता है? ठीक है, बताइए कैरोटीन किसमें पाया जाता है? बताओ किसमें पाया जाता है? नींबू, गाजर, मूली, शलजम। हाँ, आज थोड़ी मेरी तबीयत ठीक नहीं है, सर्दी तो क्या फीवर भी है। ठीक है, चलिए बताइए क्या आंसर होगा इसका?
हम्म किसे पाया जाता है? गाजर में, ठीक है। किसमें पाया जाता है? गाजर में पाया जाता है। और कौन सा कैरोटीन भैया? तो ध्यान रखना बीटा, कौन सा? तो बीटा, ठीक है। और गाजर जो होती है वो क्या है? तो सबसे अच्छा गाजर जो है वो क्या है? सबसे अच्छा, सबसे अच्छा क्या है? स्रोत है। सबसे अच्छा स्रोत है, किसका स्रोत है? तो ये विटामिन ई है ना, विटामिन जो सॉरी विटामिन ए जो होता है उसका क्या है? सबसे अच्छा स्रोत है। किसका? गाजर, है ना। और यदि हम बात करें नींबू की, तो नींबू का क्या है? नींबू जो है इसमें एक तो विटामिन सी पाया जाता है और दूसरा कौन सा एसिड? तो ध्यान रखना सिट्रिक एसिड, सिट्रिक एसिड, ठीक है। चलिए, हाँ, शरीर के क्षतिग्रस्त भाग से लगातार खून का बहना निम्न में से किसकी कमी के कारण होता है? अगर हमें चोट लग गई है और लगातार ही ब्लीडिंग हो रही है, ठीक है, वहां पर किसी प्रकार की क्लोटिंग नहीं देखी गई, तो बताइए इनमें से क्या हो सकता है? हम्म, इसका एग्जाम्पल बताइए क्या हो सकता है। चलिए, क्या आंसर है इसका? हम्म, इसका आंसर बहुत सिंपल है, क्या है? विटामिन के। क्या हो जाएगा? विटामिन के। ये जो विटामिन के होता है ये कहाँ बनता है? तो हमारी बड़ी आंत, बड़ी आंत जो होती है, तो बड़ी आंत के, बड़ी आंत के कोलोन वाले भाग में, बड़ी आंत के कोलोन, बड़ी आंत के कोलोन वाले भाग में विटामिन के बनता है। काम क्या है? रक्त का थक्का जमाना, क्लॉटिंग करवाना, ये इसका काम होता है। और यदि हम बात करें कि विटामिन के की, देखो तो इसकी कमी से क्या हो सकता है? क्षतिग्रस्त अंगों पर क्या हो सकती है? ब्लीडिंग हो सकती है। किसमें पाया जाता है? पत्ता गोभी, हरी पत्तेदार सब्जी जो होती है ना, पत्ता गोभी, फूल गोभी, पत्ता गोभी, फूल गोभी, या आप बोल लो हरी पत्तेदार सब्जी, तो हरी पत्तेदार सब्जियों में पाया जाता है विटामिन के, ठीक है, विटामिन के पाया जाता है, ठीक है। चलिए, पीली तथा हरी सब्जियों में विटामिन ए का अग्रगामी पाया जाता है, वह क्या कहलाता है? देखो, अग्रगामी का मतलब ये होता है कि विटामिन ए बनने से पहले, विटामिन ए बनने से, विटामिन ए बनने से पहले, विटामिन ए बनने से पहले ये विटामिन ए जिस रूप में रहता है, विटामिन ए बनने से पहले ये जिस रूप में रहता है वो क्या कहलाता है, ये पूछा है।
हाँ, क्या कहलाता है? Beta carotene. क्या कहलाता है? बीटा कैरोटीन, ठीक है। चलिए देखिए, जब भी हम, हम बीटा कैरोटीन खाते हैं, है ना, बीटा कैरोटीन जब भी हम खाते हैं, ठीक है, जिस भी फल सब्जी में होता है, तो बीटा कैरोटीन क्या होता है, खाने के बाद, ये खाने के, खाने के बाद हमारे शरीर में जाता है और खाने के बाद किस में बदल जाता है, ये बदल जाता है किसमें, तो देखो इसको जो हमारा लीवर होता है, हमारा जो लीवर होता है वो लीवर किसमें बदल देता है, लीवर इसे बदलता है रेटिनॉल में। किसे बदल देता है? रेटिनॉल में बदल देता है, ठीक है। और रेटिनॉल किसका नाम है? विटामिन, विटामिन ए का ही तो नाम है। तो यही कैरोटीन जो है वो रेटिनॉल में बदल जाएगा हमारे शरीर में जाकर। इसीलिए बोलते हैं कि जो ऐसी सब्जियां खाओ जिनमें क्या है, कैरोटीन है, पीले हरे फल में कैरोटीन होता है, जब आप उसे खाते हो तो शरीर में जाके लीवर उसे रेटिनॉल में बदल देता है। और फिर ये जो रेटिनॉल है ये हमारे शरीर में क्या बनाता है, रोडोप्सिन बनाता है, ठीक है। यही हमारे शरीर में जाकर क्या बनाता है, रोडोप्सिन बनाता है। और रोडोप्सिन क्या होता है, रोडोप्सिन हमारी आंखों में पाया जाने वाला एक वर्णक है, एक प्रोटीन है। हमारी आंखों में कौन पाया जाता है, रोडोप्सिन पाया जाता है, ठीक है। तो हमारी आंखों में यदि रोडोप्सिन की कमी हो गई तो क्या हो जाएगा, हमें कौन सा रोग हो जाएगा, रतौंधी रोग हो जाएगा। ऐसे लिंक है ये पूरा, ठीक है ना, ठीक है। चलिए, निम्नलिखित में से ऐसे विटामिन का नाम बताइए जो पाचन तंत्र, त्वचा और तंत्रिका तंत्र के उचित रूप से कार्य करने के लिए आवश्यक है। बताओ। हाँ, हमारी आंखों की रोड सेल में रोडोप्सिन पाया जाता है जो क्या करता है, हमें देखने में हेल्प करता है, ठीक है ना। हम्म, देखो इतने दिन से पढ़ा पढ़ा के मुझे ये समझ में आ गया इसमें कि कौन स्टूडेंट नया है कौन स्टूडेंट पुराना। शिवानी मिश्रा डेली आती है क्लास के अंदर, शिवानी मिश्रा बोल रहे हैं कि मैं न्यू स्टूडेंट हूँ, ठीक है। पुराने जो भी यहाँ रोज आते हैं वो सबके नाम से अब मैं पहचानने लग गई हूँ, भले ही फेस नहीं देखा पर नाम से ऐसा लगता है कि हाँ ये व्यक्ति जो है इनकी प्रेजेंस है, ठीक है ना। चलिए, क्या आंसर होगा? इसका आंसर हो जाएगा नियासिन। नियासिन मतलब कि बी थ्री। क्या हो जाएगा? बी थ्री, ठीक है। ये बी थ्री वही है जिसकी कमी से क्या होता है? पेलाग्रा रोग होता है। क्या होता है? पेलाग्रा रोग होता है, जिसे हम क्या बोलते हैं? इस पेलाग्रा रोग को हम क्या बोलते हैं? फोर डी सिंड्रोम। क्या बोलते हैं इस पेलाग्रा रोग को? फोर डी सिंड्रोम के नाम से जानते हैं। और फोर डी सिंड्रोम का मतलब क्या होता है? पहला हो जाएगा डेमेंटाइटिस, डेमेंटाइटिस, ठीक है, या इसको बोलेंगे सॉरी डर्मेटाइटिस, ठीक है, डर्मेटाइटिस, डर्मेटाइटिस, ठीक है। एक क्या हो जाएगा? डेमेंशिया, डेमेंशिया भूलने की बीमारी, तंत्रिका तंत्र। एक क्या हो जाएगा? डायरिया, पाचन तंत्र से संबंधित, ठीक है, डायरिया। और तीसरा क्या होता है? डेथ, ठीक है। तो एक दो तीन चार, ये चार बीमारी, ये किससे संबंधित है? त्वचा से। ये किससे संबंधित है? आपके तंत्रिका तंत्र से, ठीक है। और डायरिया किससे संबंधित है? हमारे पाचन तंत्र से। और यही तीनों उसने पूछा था और आप लोग आंसर लगा रहे हो सी सी सी, है क्या बात हुई, ठीक है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा आपका ए, नियासिन, बी थ्री विटामिन की कमी से ये सभी रोग होते हैं आपको, है ना। चलो, मुंह और नाक के आसपास के हिस्से का सूखना और उस पर दरार पड़ जाना किसकी कमी से होता है? ठीक है, बताओ फटाफट से इसका आंसर दो। हम्म, चलिए फटाफट से बताओ। हम्म, ठीक है, क्या आंसर होगा इसका? इसका आंसर हो जाएगा आपका क्या? बी टू, बी टू है ना। बी टू मतलब क्या हो जाएगा? राइबोफ्लेविन। क्या हो जाएगा? बी टू का मतलब हो जाएगा राइबो, राइबोफ्लेविन, राइबोफ्लेविन। बी टू का अर्थ क्या है? राइबोफ्लेविन। और ये जो है बी टू, इसकी कमी से क्या होता है? इसकी कमी से आपको जीभ पर छाले, जीभ पर छाले, जीभ पर छाले, होठ का फटना, होठ का, होठ का फटना, जीभ पर छाले और होठ का फटना, ठीक है। तो ये जो आपको दिख रहा है बी टू, ये इसका सही आंसर होगा। देखो बहुत बढ़िया, आधे लोग बी थ्री भी लगा रहे हैं, अभी भी बी थ्री के पीछे पड़े थे आप, ठीक है।
है ना। क्या आंसर होगा इसका? आंसर होगा बी टू। चलिए, अनाज की भूसी में कौन सा विटामिन पाया जाता है? चलिए, हाँ सचिन, देखिए अगर आप आंखों की बात कर रहे हैं तो आंखों में जो लिक्विड होता है उसमें भी विटामिन ए ही होता है। क्यों? क्योंकि आंखों को सबसे ज्यादा जरूरत विटामिन ए की ही होती है। तो वो जो लिक्विड होगा अगर उसमें भी विटामिन का पूछे तो वो ए ही पाया जाएगा, है ना, तो उसमें भी विटामिन ए ही होता है। चलिए, क्या आंसर होगा इसका? हाँ, थायमीन। क्या आंसर होगा इसका? थायमीन। ठीक है, थायमीन का मतलब क्या हो जाएगा? बी वन। क्या आंसर हो जाएगा? बी वन। ठीक है, ये जो थायमीन है, ये थायमीन वही है जो हम बोलते हैं ना, चावल को धोने पर, चावल को धोने पर, चावल को धोने पर, चावल को धोने पर नष्ट हो जाता है, चावल को धोने पर नष्ट हो जाता है। तो चावल को धोने पर जो नष्ट हो जाता है वो कौन सा विटामिन है? बी वन विटामिन है। और इसी की कमी से हमें क्या होता है? इसी की कमी से हमें बेरी बेरी रोग होता है। कौन सा रोग होता है? Beri beri. देखो बेरी बेरी का अर्थ ये थोड़ी होता है कि कोई सुन नहीं सकता, उसके कान बेरे हो गए। बेरी बेरी आधे हम तो यही समझते थे जब हम छोटे थे कि बेरी बेरी का मतलब है बहरा हो जाना, बहरा होना नहीं, बेरी बेरी का अर्थ होता है लकवा, जो चल नहीं सकता, तो लकवा इसका अर्थ है। ठीक है, जो पैरालिसिस हो जाता है उसे ही कहते हैं बेरी बेरी। और इससे क्या ही संबंधित है? ठीक है, इससे क्या ही संबंधित है? ठीक है, ये जो बेरी बेरी है ना, ये लकवा क्यों करता है बी वन? क्योंकि जो आपका बी वन है ये एक केमिकल रिलीज करता है, वो केमिकल रिलीज करता है जो आपके दिमाग से आपके बॉडी पार्ट तक सिग्नल को लेकर जाता है, है ना। तो जो बी वन है वो उस केमिकल को बनाने में हेल्प करता है। अब जब वो केमिकल ही नहीं बनेगा तो उस बॉडी पार्ट तक सिग्नल जाना मुश्किल हो जाएगा, और बॉडी पार्ट तक यदि सिग्नल नहीं गया तो वैसे भी क्या होने वाला है, लकवा हो जाएगा। ऐसे लकवा होता है, ठीक है ना। नहीं, खून नहीं जमता, जो सिग्नल लेके जाता है वो केमिकल खत्म हो जाता है, इसलिए बोलते हैं इसको बेरी बेरी। ठीक है, और ये जो पायरोडॉक्सिन है ना, इसको बोलोगे बी सिक्स, और इससे क्या होता है, एनीमिया। इससे हो जाएगा एनीमिया रोग। एनीमिया रोग जो होता है वो बी सिक्स की कमी से होता है। ठीक है, उस विटामिन का नाम बताइए जो बहुत से एंजाइम के लिए आवश्यक है तथा वह पाचन पथ व तंत्रिका तंत्र को स्वस्थ बनाए रखता है। इसको पढ़िए पूरा। हाँ, नर्वस सिस्टम वीक हो जाता है ना, वो केमिकल में हेल्प करता है बी वन। पुरुष सुपरवाइजर की अभी एमपी में हाल ही में कोई भर्ती नहीं है, पुरुष यूं खुद में ही सुपरवाइजर है, है ना। पर हाँ ये है कि mahila supervisor की जो अभी पोस्ट निकली है उसके चलते जो कोर्स लॉन्च हुए हैं, है ना, मतलब कोर्स लॉन्च हुए से मतलब अभी जो पढ़ाई चल रही है उसकी, उसमें काफी हद तक बहुत अच्छा लेवल है, है ना, मतलब कि नर्सिंग लेवल को टच कर रहा है, वो अच्छा लेवल है। तो जो गर्ल्स हैं जो तैयारी कर रही है ना, उनके उनको बहुत कुछ सीखने को मिला है, खुद के दैनिक जीवन के लिए भी बहुत अच्छा है उनके लिए। और अगर देखा जाए तो science या फिर अदर उनको एक्ट पढ़ने को भी मिल रहे हैं, एक्ट के बारे में बहुत सारे एक्ट हैं, बहुत सारी धाराएं पढ़ने को मिल रही हैं, तो वो चीज उनके लिए अच्छी है। क्या आंसर होगा इसका? चलिए क्या आंसर हो जाएगा? बी टू। ये बी टू भी क्या है? बी टू जो है वह विटामिन जो क्या करता है, ऐसे एंजाइम बनाता है जो किसके लिए, हमारे पाचन के लिए क्या होते हैं, जरूरी होते हैं। इसका आंसर होगा बी। ठीक है, इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी। अरे बी ट्वेल्व सिर्फ और सिर्फ आरबीसी निर्माण का कार्य करता है। ठीक है, ये आरबीसी निर्माण का कार्य करेगा। बी थ्री से क्या हो जाएगा? पेलाग्रा। क्या हो जाएगा? पेलाग्रा। ठीक है, चलो, खाने में वसा और लिपिड की प्रतिशतता होनी चाहिए, मतलब कितना परसेंट होना चाहिए आपके खाने में फैट, बताइए। ठीक है, चलिए, ये विटामिन से सिंपल सिंपल क्वेश्चन जो पूछते थे। अच्छा सचिन शुक्ला, तो आप तब से जुड़े हैं मतलब हमसे, ठीक है, मुझे याद आ गया। आप PATWARI की बात कर रहे हो क्या? PATWARI की बात कर रहे हो क्या, ऐप वाली क्लास की? ठीक है, उसी क्लास का ध्यान है क्योंकि मुझे, मतलब हम जो खाना खाते हैं उसके अंदर कितना फैट होना चाहिए बताओ, कितना होना चाहिए? पांच से दस प्रतिशत हमारे खाने के अंदर जो वसा होनी चाहिए, है ना, तो क्या होना चाहिए? हाँ, वो होना चाहिए मात्र पांच से दस प्रतिशत होना चाहिए। ठीक है, ज्यादा फैट भी क्या है हमारे लिए हानिकारक है, मोटापा बढ़ जाता है उससे। ठीक है, भूल जाओगे एकदम से। चलिए, मछली से प्राप्त कॉड यकृत तेल इससे समृद्धित होता है। कहने का मतलब यह है कि मछली से जो कॉड, कॉड जो ऑयल होता है वो कहाँ से प्राप्त होता है? उसके लीवर से। इसकी मेडिसिन भी आती हैं। तो वो बताइए वो उसके अंदर मेन कौन सा विटामिन पाया जाता है, बताओ। हम्म, हाँ, क्या आंसर होगा इसका बताओ। मछली से प्राप्त कॉड जो ऑयल होता है वो समृद्ध होता है, उसमें सबसे ज्यादा कौन सा पाया जाएगा? ठीक है, तो बताइए कौन सा पाया जाएगा, इसको सही कर लेना। देखो एक तो विटामिन बी ट्वेल्व पाया जाता है और एक पाया जाता है विटामिन डी, है ना, विटामिन डी भी साथ में होता है। ठीक है, तो सबसे ज्यादा अगर हम बात करें तो विटामिन बी ट्वेल्व और विटामिन बी जो डी होता है वो मेन होता है इसके अंदर। और विटामिन बी ट्वेल्व क्यों? क्योंकि जो विटामिन बी ट्वेल्व है ना वो हरी सब्जियों में नहीं पाया जाता। ठीक है, तो ये क्या होता है, जो विटामिन बी ट्वेल्व होता है वो क्या नहीं पाया जाता, हरी सब्जी में, हरी सब्जी में नहीं पाया जाता, हरी सब्जी में नहीं पाया जाता। कौन सा विटामिन? बी ट्वेल्व विटामिन। ठीक है, तो बी ट्वेल्व विटामिन तो सिर्फ मांस, मच्छी, दूध, अंडे, पनीर इनमें होता है। ठीक है, और विटामिन डी इसका मेन आंसर होना चाहिए कि विटामिन डी जो होता है वो मुख्य रूप से पाया जाता है। ठीक है, बताओ सुपोषण इसका परिणाम है, सुपोषण से क्या हो सकता है? ठीक है, बताइए सुपोषण किसका परिणाम हो सकता है? हाँ, अंडे के पीले भाग में सबसे ज्यादा मात्रा में बी ट्वेल्व पाया जाता है। चलो क्या आंसर हो जाएगा इसका? जल प्रदूषण का, जल प्रदूषण सही आंसर है इसका। ठीक है, अरे सी आंसर है इसका, सी। ठीक है, उसने कहा है सुपोषण किसका परिणाम है? सुपोषण का मतलब है कि जो हमारे तालाब होते हैं, तालाब है ना, या फिर नदियों में क्या जम जाना, हमारे तालाब या नदियों में शैवाल में वृद्धि, शैवाल की, शैवाल की संख्या, शैवाल की संख्या में, शैवाल की संख्या में क्या हो जाना, वृद्धि हो जाना। ठीक है, तो जब बहुत ज्यादा एल्गी या शैवाल पनप जाते हैं तो वहां पर ऑक्सीजन का लेवल क्या हो जाता है, डाउन हो जाता है, और उस पानी के अंदर, उस जल के अंदर क्या होती है, सूरज की रोशनी भी नहीं जा पाती है और अंदर ना मरने लगते हैं बहुत सारे क्या, जीव जंतु, है ना। ठीक है, चलिए mahila supervisor का कोर्स परचेस करना हो तो इसके अंदर क्लासेस आपकी चल रही हैं, है ना, और ये आपका ट्वेंटी परसेंट ऑफ भी है, ठीक है। तो शिरीन ट्वेंटी के नाम से आप कूपन कोड अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। जरूरी नहीं है कि mahila supervisor के लिए, mahila supervisor तो मेन कोर्स है, अगर आपको कोई अदर कोर्स भी परचेस करना है जो science का नहीं हो पर फिर भी कोई सा परचेस करना है, तो उसके लिए भी परचेस करने के लिए अगर आपको डिस्काउंट चाहिए तो ये वाला कूपन कोड अप्लाई कर लेना, उस पर भी डिस्काउंट मिल जाएगा। वर्ग तीन, वर्ग दो, है ना, चाहे कोई अदर का भी हो, मैथ, रीजनिंग जो भी, तो उसमें बस ये है कि कूपन कोड अगर कोई कोर्स परचेस करो तो कूपन कोड अप्लाई कर सकते हो आप, ठीक है। चलो, मलेरिया के लिए निम्न में से कौन सी दवा की आवश्यकता होती है? हाँ देखिए, कोर्स का ये होता है, कोर्स जो चल रहा है उसके साथ अभी एक नई चीज ऐड की गई है आप लोगों के लिए, उसमें आपको ये मिलेगा, उसमें एक बेनिफिट क्या है आपको कि मंडे से लेकर, मंडे से लेकर मतलब कि फ्राइडे तक तो होगी पढ़ाई, ठीक है, फ्राइडे तक पढ़ाई होगी, और शनिवार के दिन, शनिवार के दिन मतलब कि फ्राइडे को ही, फ्राइडे को ही आपकी मंडे से लेकर फ्राइडे तक आपको जितने भी टॉपिक पढ़ाए हैं उस, उस फैकल्टी द्वारा उस सभी टॉपिक का क्या बनवाया जाएगा, mcq तैयार किया जाएगा। और फ्राइडे की क्लास के एक घंटे बाद ये टेस्ट क्या कर देंगे, अपलोड कर दिया जाएगा, ठीक है। ये टेस्ट क्या कर देंगे, अपलोड कर देंगे ताकि बच्चे लगा सकें। और फिर इस टेस्ट का एनालिसिस शनिवार के दिन उसी क्लास के टाइम पर होगा, लेकिन ये जो रहेगा ये यूट्यूब वाले बच्चों के लिए भी फ्री रहेगा टेस्ट एनालिसिस, ठीक है। तो टेस्ट एनालिसिस आपको फ्री मिल जाएगा शनिवार को, तो ये हो जाएगा। उसके अलावा जिसके अन-, जिसके अच्छे नंबर आएंगे उसके नाम कम्युनिटी पोस्ट पर भी डाले जाएंगे यूट्यूब पर, ठीक है। जिसने अच्छा इसमें प्रदर्शन किया, जिसमें अच्छा मतलब कि वो किया है, ठीक है। तो अभी जो शनिवार आएगा उसको ये टेस्ट, अब से जो शनिवार आने वाला है उससे ये टेस्ट सब चालू होने वाले हैं, ठीक है। चलिए, इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी। क्या हो जाएगा, सी, क्लोरोक्विन। क्या हो जाएगा, सी। कहाँ से मिलता है, ये मिलता है हमें, किससे मिलता है बताओ, सिनकोना पेड़ से, सिनकोना, ठीक है, सिनकोना पेड़, सिनकोना वृक्ष जो होता है, तो सिनकोना वृक्ष से हमें क्या मिलती है, क्लोरोक्विन मिलती है, जिससे मलेरिया की दवा बनाई जाती है। उसके अलावा एक गैम्बूसिया मछली भी होती है, गैम्बूसिया। ये गैम्बूसिया क्या है, ये गैम्बूसिया एक फिश है, ये क्या करती है, ये मच्छर का लार्वा खाती है, है ना, मच्छर लार्वा, मच्छर का लार्वा खाती है, ठीक है। चलिए, हाँ ठीक है, चलिए, निम्न में से किसकी कमी के कारण क्वाशियोरकोर बीमारी होती है, बताइए। हाँ, इसका एनालिसिस मिल जाएगा आपको, एनालिसिस तो सभी के लिए है और फ्राइडे के दिन जो ऐप पर है उनके लिए डल जाएगी, और जो पढ़ाया गया है फ्राइडे तक वही उसमें रहेगा, और वो जो टेस्ट रहेंगे उसके जो क्वेश्चन रहेंगे वो खुद फैकल्टी सिलेक्ट करेगी कि उसने कौन से टॉपिक पढ़ाए हैं। ठीक है, फिर जितना भी आगे दूसरे दिन पढ़ाया जाएगा फिर उसका टेस्ट रहेगा। ठीक है, तो कम से कम स्तर की जांच हो जाएगी कि आपने कितना पढ़ा है। चलिए, क्या आंसर हो सकता है इसका? निम्न में से किसकी कमी के कारण क्या होता है क्वाशियोरकर? क्या होता है बताइए? विटामिन की कमी से, हार्मोन की कमी से, रक्त की कमी से। इसका आंसर हो जाएगा आपका अनिवार्य अमीनो अम्लों की कमी से, है ना। और ध्यान रखना एक चीज और इसमें, इसको ही क्या कहते हैं? मेलिंगनेट, मेलिंगनेट, मेलिंगनेट कुपोषण, मेलिंगनेट कुपोषण। जो कुपोषण होता है, न्यूट्रिशन की कमी से जो कुपोषण होता है, उसके अंदर सबसे खतरनाक जो कुपोषण की कैटेगरी मानी गई है वो इसी को मानी गई है, है ना, इसी को मानी गई है। यह जो मेलिग्नेंट कुपोषण की कैटेगरी में जाता है। क्वाशियोरकर क्या होता है, इसमें बच्चा तो दुबला पतला होता है, बच्चा कैसा होगा, बच्चा तो हो जाएगा दुबला पतला, बच्चा हो जाएगा दुबला पतला, ठीक है, पर लेकिन उस बच्चे के अंदर क्या हो जाएगा, उसका पेट बाहर, क्या हो जाएगा, बच्चे का पेट बाहर नजर आएगा। क्या आ जाएगा, बच्चे का पेट बाहर नजर आएगा, ठीक है ना। हाँ हाँ स्वाति, वो फ्री ही रहेगा, जो यहाँ के बच्चे हैं ना, पेड कोर्स वालों के लिए तो फ्राइडे को डल जाएगा, वो लोग खुद से लगा लेंगे, लेकिन उसका एनालिसिस सबके लिए रहेगा, तो इस चक्कर में आपके लिए भी mcq लग जाएंगे, ये होगा, ठीक है, दो ही तरफ चलेगा वो। यूट्यूब पर क्या रहेगा, यूट्यूब पर आपके लिए चल जाएगा वो, है ना, दो ही तरफ लाइव रहेगा वो, ठीक है। चलिए, हम्म, इसका आंसर बताओ, येर्सिनिया पेस्टिस निम्नलिखित में से किस रोग का कारण है? ठीक है, और मेरे जो रहेंगे, मेरे तो दो टेस्ट रहेंगे शनिवार को, कैसे रहेगा सुनो, सुबह 10 से 11 रहेगा सुपरवाइजर का टेस्ट, सुपरवाइजर का टेस्ट रहेगा सुबह, आप वो भी ज्वाइन कर सकते हो, बहुत अच्छी अच्छी चीजें सुनने को मिलती है इसमें। उसके अलावा चार से, अ, दो से एक से दो, एक से दो किसका रहेगा, वर्ग दो वालों का, ठीक है, वर्ग दो वालों का जूलॉजी का टेस्ट, ठीक है, तो उसमें भी लगा सकते हो। और 4 से 5 फिर क्लास मिल जाएगी, 3 बार दर्शन करोगे शनिवार को। <laughs> ठीक है, चलो क्या आंसर हो जाएगा इसका? हम्म, कौन सा रोग हो जाता है? प्लेग हो जाता है। क्या हो जाता है? प्लेग रोग हो जाता है। बी, बिसहरिया, अरे बी कहाँ से आएगा, बी क्यों आएगा, प्लेग आंसर होगा इसका, प्लेग। ठीक है भैया, बीमारी मेरे हिसाब से बहुत सिंपल चैप्टर है, आप उसको भूल गए है ना, ऐसे भूलो मत, इतना सिंपल चैप्टर है तो रट जाता है पढ़ते पढ़ते ही। ठीक है, तो प्लेग को हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं ब्लैक डेथ, काली मौत। क्या बोलते हैं इसे, हम बोलते हैं काली मौत। काली मौत के नाम से प्लेग को जाना जाता है। ठीक है, और ये होती किससे है, ये होती है पिस्सू, पिस्सू। ठीक है, और वाहक कौन होते हैं इसका, चूहा। जो चूहा होता है ना, चूहे का झूठा खाना खाने से ये प्लेग की बीमारी होती है। ठीक है ना, ये प्लेग की बीमारी होती है। ठीक है, हाँ चलिए आगे बात करते हैं। तेल युक्त भोजन को बासी या दुर्गंध बना देता है। जो तेल, ऐसी चीजें जिनमें तेल होता है कुछ समय बाद बदबू आने लगती है, घी से भी आने लगती है ना, जो डालडा घी होते हैं, तो बताओ उसमें से किस कारण से उसमें बदबू आने लगती है। हम्म, चलो जल्द से जल्द फटाफट से आंसर दे दो। थोड़े थोड़े कंफ्यूज लग रहे हैं इसमें सब। किसी का आंसर सी है, जैसे सोहन कुशवाहा का सी है, कोमेशी का बी है, और प्रीति कुशवाहा ने सी आंसर दिया है। अरे ऑक्सीजन के कारण, ऑक्सीजन के कारण बदबू आती है। ठीक है, ऑक्सीजन के कारण क्या होती है, बदबू आती है, बदबू। और इसको बनाया जो बनती किससे है, ये बनाया हाइड्रोजन से जाता है, बनाया हाइड्रोजन से जाता है। और इसको प्रिजर्व, प्रिजर्व करने के लिए किसका यूज कर सकते हैं, तो प्रिजर्वेशन के लिए नाइट्रोजन का यूज कर सकते हैं। ठीक है, देखो हमारे, अ, हमारे अंदर मतलब कि हमारी जो चीजें यूज होती हैं है ना, उनको हम प्रिजर्व करते हैं। दो प्रकार के प्रिजर्वेटिव होते हैं, एक कौन से होते हैं, एक होते हैं आपके प्राकृतिक जो घर के अंदर ही उपलब्ध है। प्राकृतिक में आ जाएगा नमक, नमक, सिरका, नमक, सिरका और ऑयल, ये सब किसमें आते हैं, प्राकृतिक, नमक वगैरह, इन सबसे आप क्या कर सकते हो, प्राकृतिक रूप से चीजों को सुरक्षित रख सकते हो, जैसे कि अचार हो गया, ये सब चीजें। ठीक है, और फिर एक होता है sodium, sodium benzoate, sodium benzoate, ठीक है ना। तो सोडियम बेंजोइट जो होता है, और एक होता है benzoic acid, benzoic acid, benzoic acid, ठीक है। तो सोडियम बेंजोइट जो होता है वो क्या करता है, वो ठोस को प्रिजर्व करने के लिए, जैसे मांस वगैरह ये सब, और लिक्विड को प्रिजर्व करना है तो बेंजोइक एसिड का यूज करते हैं। अलग-अलग चीजें होती थोड़ा सा, ठीक है ना। चलिए फिल्म तारे जमी में एक आठ साल का लड़का था, ईशान नाम का, ईशान, ठीक है ना, और उसको क्या थी, उसको डिसलेक्सिया की बीमारी थी। इसका मतलब क्या है बताइए? हॉस्पिटल में जो यूज करते हैं ना, हॉस्पिटल के अंदर जिसका यूज करते हैं वो एसिड नहीं होता, वो होता है H two O two, H two O two. इसका ये क्या होता है, ये है आपका hydrogen, hydrogen peroxide, hydrogen peroxide, ठीक है, H two O two hydrogen peroxide. और ये जो हाइड्रोजन पेरोक्साइड है इसका उपयोग कहाँ करते हैं, एंटीसेप्टिक में करते हैं, है ना, घाव को धोने के लिए, है ना। उसके अलावा इसका उपयोग कहाँ करते हैं, पुरानी तस्वीर साफ करने के लिए, तस्वीर साफ करने के लिए पुरानी, ठीक है। चलिए इसका आंसर दो फटाफट से। चलिए क्या आंसर हो जाएगा इसको, उसको पढ़ने और लिखने में प्रॉब्लम थी। अच्छा ऐसा होता क्यों है, ऐसा किसके कारण होता है? हमारे शरीर के अंदर, मतलब हमारे जो ब्रेन होता है उस ब्रेन के अंदर ये वाला पार्ट देखो, मैं ऐसे हाथ रख रही हूँ ऐसे, ये आपको जो दिख रहा है ये, ये एक हड्डी, ये एक हड्डी, ऐसे लोब भी होते हैं ऐसे ऊपर। इसका नाम क्या है, इसका नाम होता है पेराइटल लोब। इसको बोलते हैं हम क्या, पेराइटल। और पेराइटल जो लोब होता है इसका मुख्य काम क्या है, सबसे पहले तो ये भाषा का संग्रहण करता है, भाषा को संग्रहित करता है। और क्या करता है, हमारे, हम जो बोलते हैं, है ना, हम जो बोलते हैं तो हमें कैसा उच्चारण करना है, बोर्ड पे लिखा हुआ हमारे मुंह से क्या होगा, उच्चारण होगा उसका, वो सब किसका काम है, हमारे पेराइटल लोब का। तो जिस भी बच्चे को इसमें प्रॉब्लम हो जाती है उसको डिसलेक्सिया की बीमारी हो जाती है। और जिन लोगों को यहाँ, यहाँ सामने वाले फ्रंट में प्रॉब्लम हो गई तो फिर वो मंजुलिका बन जाते हैं ऐसे करके, है ना, जा तो दिविना तो दिविना ऐसे वाले, ठीक है, ऐसे कुछ बोलती हूँ बंगाली में, है ना, आमी तुमाके मारबो, ठीक है, आमी तुमाके मारबो, इसका मतलब होता है तुमको मार दूंगी, ऐसे। अपरिचित भी होता है कि मैंने कोई खून नहीं किया, फिर बोलता है पांचों खून मैंने ही किए हैं। देखना बहुत अच्छी मूवी है, ठीक है। चलिए <laughs> सबा खान बोल रहे हैं कि आज तो आप टाइगर मच्छर बन के आ गए। हाँ मैंने नोटिस ही नहीं किया ये चीज तो, ठीक है। देखो जो मैंने कपड़े पहने हैं, ये जो कपड़े आपको दिख रहे हैं इसी प्रकार का जो ये कपड़ा है ना, ये टाइगर मच्छर ऐसे ही होता है। उसको टाइगर मच्छर इसलिए बोलते हैं क्योंकि उसके ऊपर सफेद और काले पट्टे होते हैं। तो आज आप मुझे देख लो और ये समझ लो ऐसे पट्टे होते हैं टाइगर पे, एडिस एजिप्टी पे, ठीक है। अगर मैंने भी किसी को काटा तो उसको भी क्या हो सकता है, यहाँ पे डेंगू फैल सकता है, ठीक है। बस ये मुझे देख लो, मैं आज टाइगर मच्छर बन के पढ़ाने आई हूँ आपको। चलो, छोटी माता या स्मॉल पॉक्स उत्पन्न होता है, बताओ किससे? बहुत बढ़िया, ये जीवाणु वाला कौन है? देखो आरती और और कौन आंसर दे रहा है? अरे विषाणु है ना, विषाणु से फैलता है, वायरस से फैलता है, ठीक है। किससे फैलता है? एक तो होता है वेरीसेला, वेरीसेला, ठीक है, वेरीसेला, और एक क्या होता है, एक होता है वेरीओला, वेरीओला, वेरीसेला, वेरीओला। ये वेरीओला जो होता है, ये इससे क्या होता है, इससे होता है स्मॉल पॉक्स, ठीक है, जिसे हम बोलते हैं बड़ी माता, नाम उल्टे हैं इनके, बड़ी माता। और इससे क्या होता है, इससे होता है आपका चिकन पॉक्स, चिकन पॉक्स, ठीक है। और चिकन पॉक्स को बोलते हैं छोटी माता, ठीक है। और इनके लिए जो वैक्सीन लगती है वो वैक्सीन कौन सी लगती है, वो लगता है चेचक का टीका, चेचक का टीका, चेचक का टीका, मतलब आप उसे बोल सकते हो small pox vaccine, small pox, small pox vaccine किसने बनाई थी ये small pox vaccine? Edward Jenner ने बनाई थी, ठीक है ना। हाँ, दूर रहना भैया मुझसे, अगर मैंने काट लिया तुम लोगों को तो दिक्कत हो जाएगी, ठीक है ना। चलिए ये बताओ, ह्यूमन टी ल्यूकेमिया कोशिका विषाणु कौन सा रोग उत्पन्न करता है? हाँ, क्या आंसर हो जाएगा इसका? टाइफाइड तो अभी सबको चल रहा है, और खाओ पानी पताशे।
ठीक है, क्या आंसर हो जाएगा इसका? उसने पूछा है किसको उत्पन्न करता है, बताओ किसको करता है वो? रुधिर कर्क रोग को, मतलब किसको? ब्लड कैंसर, ब्लड कैंसर, ठीक है, ब्लड कैंसर। देखो हमारी जो डब्ल्यूबीसी होती है ना, हमारी जो डब्ल्यूबीसी, इसकी जो संख्या होती है, इसकी संख्या क्या होती है? सबसे कम होती है, संख्या होती है सबसे कम। कभी-कभी रेडिएशन से, अनुवांशिक पदार्थों से, कभी-कभी वायरस से ऐसा हो जाता है कि इसका जो डीएनए होता है वो डीएनए क्या हो जाता है? डीएनए विकृत हो जाता है। डीएनए क्या हो जाता है? विकृत। तो ये डीएनए जैसे ही चेंज होता है इसका, तो क्या होता है? इनकी संख्या बढ़ने लगती है। इस कारण से क्या होती है? संख्या बढ़ती है। संख्या क्या होती है? बढ़ती है, ठीक है। और जो संख्या इनकी बढ़ने लगती है तो क्या होता है? संख्या बढ़ने से इनके क्या होती है? क्लोटिंग शुरू होती है, चिपकने लगती है आपस में, और चिपकने से क्या हो जाता है? हमें ल्यूकेमिया रोग हो जाता है, ठीक है। तो ल्यूकेमिया रोग किससे होता है? इन्हीं से होता है, डब्ल्यूबीसी से। चलो, पश्चिमी देश जो बहुत कम सूर्य प्रकाश प्राप्त करते हैं, वहां के बच्चों को कौन सा रोग होता है? ये 2017 MPSI का क्वेश्चन है, यही के यही पूछा था उन्होंने, ठीक है। बताओ क्या आंसर होगा? हाँ, कौन सा हो जाएगा? रिकेट्स। कैसे रिकेट्स हो जाएगा? क्योंकि रिकेट्स किससे होता है? विटामिन डी की कमी से, विटामिन डी की कमी से। और विटामिन डी जो होता है वो विटामिन डी हमें बनता कैसे है? ऐसा मत कहना कि प्राप्त होता है, क्योंकि सूरज से कभी भी विटामिन उड़ के आपकी त्वचा के अंदर, ऐसा नहीं कि मैं ऐसे बैठ जाऊं और बोलूं क्या ले रही हूँ, विटामिन डी ले रही हूँ मैं आज, है ना, ऐसा नहीं होता। आपकी स्किन के अंदर का जो कोलेस्ट्रॉल है वो कोलेस्ट्रॉल सनलाइट के प्रेजेंस में विटामिन डी का निर्माण करता है। इसका मतलब ये नहीं है कि बढ़िया बीच पे सो गए, बोले क्या ले रहे हो, बोले विटामिन डी ले रहे हैं, ठीक है, ऐसा नहीं होता। तो ये क्या है, विटामिन डी जो होता है इसकी कमी से हो जाता है हमें क्या, रिकेट्स रोग, क्योंकि ये किससे मिलता है, ये हमें रोशनी से मिलता है। मतलब रोशनी मतलब लड़की नहीं, किरण, किरण भी कोई लड़की नहीं, इसका मतलब हो जाएगा सूरज की किरण, ठीक है। नहीं तो मालूम पड़े कि तुम रोशनी और किरण से बोलो कि आधा किलो विटामिन डी दे देना, ठीक है, ये दोनों कहीं नहीं देंगी तुमको। चलो, आमाशय में दूध का फटना परिणाम है, हाँ 2017 इतने ये क्वेश्चन नहीं है, ये उन क्वेश्चनों में एक क्वेश्चन मिला है। MPSI में science अच्छी आती है, खासकर ना आ, अगर आप देखो तो फिजिक्स केमिस्ट्री बढ़िया पूछते हो, और खासकर केमिस्ट्री फिजिक्स, ठीक है ना। आपसे उपग्रह की गति निकलाने का पूछा था MPSI वाले ने, अब बता लो, ये, ये सिंपल क्वेश्चन है ये। उपग्रह की चाल है ना, उपग्रह की चाल ज्ञात करो, ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं। वो हर क्वेश्चन टफ थोड़ी देगा। बताओ, आमाशय में दूध का फटना किसका परिणाम है? तो क्या हो जाएगा? रेनिन, ठीक है। लेकिन ये जो है ना, ये सिर्फ 12 साल तक के बच्चों में निकलता है। 12 साल तक किसमें निकलता है? 12 साल तक के बच्चों में। इससे फिर क्या होगा? फिर हमारे अंदर दूध कौन पचाएगा? हमारे अंदर जो अग्नाशय होता है, हमारे अंदर जो अग्नाशय होता है, तो इस अग्नाशय के अंदर पाया जाता है क्या? कीमोट्रिप्सिन, कीमोट्रिप्सिन। तो अग्नाशय में जो कीमोट्रिप्सिन होता है, वो कीमोट्रिप्सिन क्या करता है? फिर दूध का पाचन करता है, ठीक है, दूध का पाचन करता है। निम्न में से कौन सी एक आम सामान्य महामारी है? बताओ, निम्न में से कौन सी एक सामान्य महामारी है? हम्म हम्म चलो, क्या आंसर हो जाएगा? एन्फ्लुएंजा। एन्फ्लुएंजा का मतलब क्या हो जाएगा? एक तो होता है स्वाइन फ्लू, स्वाइन फ्लू, ठीक है, किससे होता है? एच वन एन वन, ठीक है, एच वन एन वन, ठीक है। और एक होता है बर्ड फ्लू, एक होता है बर्ड फ्लू। ये बर्ड फ्लू किससे होता है? एच फाइव एन वन। अब जल्दी से ऐप वालों में से कौन बताएगा? बाकी भी बता सकते हैं, पर जिसको मैंने साक्षात बताया है उससे ऐसा रहेगा ना कि वो बताए। अब मुझे बता दो एच वन एन वन का फुल फॉर्म बता दो, एच वन एन वन का फुल फॉर्म बता दो, इधर बता दो फटाफट से, ठीक है। एच वन एन वन का फुल फॉर्म बता दो। इसका मैं बता देती हूँ, न्यूरामिनिडेस, एन न्यूरामिनिडेस, इसका मतलब क्या होता है? एच का फुल फॉर्म बता दो।
ठीक है, क्या आंसर हो जाएगा? इन्फ्लुएंजा। और बर्ड फ्लू का एक नाम और है, बर्ड फ्लू का एक नाम और है, क्या हो जाएगा? इसको बोलते हैं एवियन, एवियन, एवियन फ्लू। क्या बोलते हैं इसे? बोलते हैं एवियन फ्लू, एवियन फ्लू। ठीक है, एवियन फ्लू। हम्म, दूध का फटना, दूध को फाड़ता है, दूध को पहले फाड़ता है मतलब कि वो किसमें कन्वर्ट करता है उसे? प्रोकेसिन में, है ना, पैराकेसिन में। पैराकेसिन का फिर पाचन तो पेप्सिन करता है। चलो सचिन का आंसर आया है, नहीं सचिन हीमोग्लोबिन थोड़ी था, हीमोग्लोबिन नहीं, हीमोग्लोबिन नहीं, कुछ और आंसर है उसका। हाँ प्रीति कुशवाहा ने आंसर दिया है हीमोग्लूटिनिन, है ना, हीमोग्लूटिनिन, हीमोग्लूटिनिन है, ठीक है ना। चलिए हम्म चलो ये बताओ पेप्टिक व्रण किसके कारण होता है? पेप्टिक अल्सर लिखना है इसको, पेप्टिक अल्सर अगर नहीं समझे तो। पेप्टिक अल्सर मतलब कि हमारे आंतों में, हमारे अमाशय में, कहां पर? तो जो ये होते हैं ना, ये अमाशय, अमाशय का निचला भाग या तो यहाँ पर या तो यहाँ पर, ड्यूडेनम में होने वाला अल्सर किससे होता है? हम्म चलो किससे हो जाएगा? हेलिकोबैक्टर पाइलोरी, हेलिकोबैक्टर पाइलोरी, इसके कारण क्या होता है? आपके आमाशय में अल्सर बन जाते हैं, ठीक है, अल्सर बन जाते हैं। क्या आंसर होगा इसका? सी इसका आंसर सही है। चलिए, पाचन तंत्र का वो कौन सा भाग है जो बिना पचे खाद्य पदार्थ से जल और कुछ लवण के अवशोषण में सहायता करता है? बताइए। हम्म, क्या आंसर होगा? लार्ज इंटेस्टाइन। लार्ज इंटेस्टाइन जो होती है उसमें कोई पाचन नहीं होता, सिर्फ जल का क्या होता है? अवशोषण, और वो भी दस प्रतिशत। ठीक है, दस प्रतिशत जल का अवशोषण कहाँ से हो जाता है? हमारी बड़ी आंत से। और इसी में पाया जाता है क्या? अपेंडिक्स पाया जाता है। इसी में क्या पाए जाते हैं? इसी में कोलोन वाले भाग में, कोलोन वाले भाग में क्या मिलेंगे आपको? बैक्टीरिया मिलेंगे। कोलोन वाले भाग में क्या मिलेंगे? बैक्टीरिया मिलेंगे। और ये जो बैक्टीरिया होते हैं ये क्या बनाते हैं? ये बनाते हैं बी ट्वेल्व और ये बनाते हैं आपका विटामिन के।
क्या बनाते हैं? विटामिन के बनाते हैं, ठीक है। बी ट्वेल्व और क्या बनाते हैं? के बनाते हैं। चलो, आमाशय की कार्य प्रणाली डैश द्वारा खोजी गई थी। किसने आमाशय के अंदर की जो जितनी भी क्रियाविधि है वो खोजी? और ये बहुत अच्छी बात है कि गोली लगने से आमाशय में एक होल हो गया था, ठीक है, तो उस व्यक्ति ने उस होल में से सभी चीजों को देखा कि आमाशय किस प्रकार से काम कर रहा है। ऐसे भी लोग हैं जिन्होंने आपदा को अवसर में बदला है, मतलब कि गोली लगने पर उन्होंने ये देखा कि देखो आमाशय में उनके पेट में होल हो गया था किसी कारण से, है ना, ऐसा माना जाता शायद गोली से ही हुआ होगा, तो उन्होंने उस होल में से पूरे आमाशय दिख रहा था, उन्होंने उस चीज को नोटिस किया। ऐसे भी लोग हैं। बताओ क्या आंसर होगा इसका? बाउमैन, विलियम बाउमैन, ठीक है, बाउमैन आंसर होगा इसका, बाउमैन। चलिए, स्वेद पसीने में होता है, पसीने में क्या होता है? पसीने में क्या होता है बताओ। बताओ फटाफट से, ठीक है, क्या हो जाएगा? देखो इसका एक नाम और है जिसे हम क्या बोलते हैं? एक्राइन ग्लैंड, ठीक है, एक्राइन ग्लैंड, एक्राइन ग्रंथि, एक्राइन ग्रंथि भी इन्हें ही कहा जाता है। क्या करती है? तो इसके अंदर आपको क्या मिल जाएगा? इसमें मिलेगा जल, लवण और अपशिष्ट पदार्थ, है ना। लवण कौन से है? तो इसमें मिलता है सोडियम। इसी कारण से गर्मी के दिनों में हम यदि काले कपड़े पहनते हैं तो पसीना सूखने के बाद क्या हो जाते हैं? काले कपड़े सफेद पड़ जाते हैं, है ना। क्या होते हैं वो? उनमें सफेद धब्बे लग जाते हैं, वो इसी कारण से लगते हैं, ठीक है। और ध्यान रखना एक्राइन ग्रंथि ही क्या कहलाती है? स्वेद, पसीना की ग्रंथि। और ये जो पसीने की ग्रंथि कहाँ पाई जाती है? हम सबसे ज्यादा हमारी हथेली, है ना, हमारी हथेली और हमारे जो तलवे होते हैं, हमारी हथेली और हमारे तलवे, तो हथेली और तलवों में सबसे ज्यादा स्वेट ग्लैंड पाई जाती है, ठीक है। इसीलिए हमारे पैर के तलवों और हमारी हथेलियों में सबसे ज्यादा क्या होता है? पसीना आता है। कौन सा अंग है जो अतिरिक्त जल और वसा व अन्य अपचायक अपशिष्ट भी निकालता है?
ब्लैक कलर तो सभी का फेवरेट है, मतलब बहुत से लोगों का। और इसका रीजन तो एक मुझे ये भी समझ में आता है कि बढ़िया है, कितना भी गंदा कर लो वापस पहन लो, ठीक है, उसके ऊपर ज्यादा मेहनत नहीं लगती धोने में। बताओ क्या आंसर हो जाएगा इसका? कौन सा अंग है जो अतिरिक्त जल वसा पसीने को निकालता है? अब भी तो आंसर दिया है इसका, स्वेद ग्रंथि, यही होगा क्या है? बहुत बढ़िया। उसने पूछा है अंग, क्या हो जाएगा इसका आंसर? हो जाएगा त्वचा। हमारी त्वचा जो है वो सबसे बड़ा क्या है? सबसे बड़ा, सबसे बड़ा अंग है। हमारी त्वचा सबसे बड़ा अंग है। और त्वचा क्या करती है? हमारी बॉडी से वाटर, फैट और ऐसे चीजें जो क्या है हमें बाहर निकालना है, ठीक है। ये तो जो स्वेट ग्लैंड है वो पसीना बनाती है, ग्लैंड्स है, लेकिन जिस अंग के माध्यम से बाहर निकलेगा वो त्वचा होती है। ये आया हुआ क्वेश्चन है प्रीवियस ईयर, ठीक है ना। चलो, mahila supervisor के लिए कूपन कोड अप्लाई कर देना। इसकी मैं एक डेमो क्लास भी रखूंगी, बहुत बेनिफिट रहेगी, मतलब सभी को बहुत बेनिफिट मिलेगा उससे, ठीक है। चलो ठीक है, उसके अलावा ये क्वेश्चन देखो, बीमारी जिसे सामाजिक कल्याण का बैरोमीटर भी कहा जाता है, बताओ। ऐसी बीमारी जिसे बैरोमीटर भी कहते हैं, बताओ कौन सी होगी? थैंक यू मैम, क्या बोल रहे हो? बचे हैं क्वेश्चन दो अभी, भगने की जल्दी, अभी तो पांच भी नहीं बची। चलिए क्या आंसर हो जाएगा इसका? ट्यूबरक्लोसिस, क्षय रोग, ठीक है। इसके अन्य नाम और है कौन कौन से? इसी को बोलते हैं काक रोग, ठीक है, काक रोग। इसी को बोलते हैं क्या? इसी को बोलते हैं यक्षमा, ठीक है। इसी का दूसरा नाम क्या मिल जाएगा आपको? इसको मिलते हैं श्वेत प्लेग, श्वेत प्लेग, ठीक है। इसी को बोलते हैं टीबी, ठीक है, ट्यूबरकुलोसिस, ठीक है। और ये जो क्षय रोग किससे होता है? तो ध्यान रखना, ये होता है ट्यूबरकुलोसिस, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस। टीका कौन सा? बीसीजी का। दवाई कौन सी? तो दवाई कौन सी? पेनिसिलिन, पेनिसिलिन दवाई यूज कर सकते हो, ठीक है ना। पेनिसिलिन किससे मिलती है? पेनिसिलियम नोटेटम से मिलती है। बीसीजी का टीका लगता किस क्या, किसको है? बच्चों को लगता है, ठीक है। कितना लगता है? 0.1 एम एल। अगर कब लगा रहे हो? एक महीने बाद। एक महीने पहले लगाओगे तो 0.05 एम एल लगाओगे, ठीक है। कैसे लगाओगे? इंट्राडर्मल लगाओगे। कितनी डिग्री से लगाओगे? 15 डिग्री से लगाओगे, ठीक है ना। ये बताओ, मिशन इंद्रधनुष में कौन सी वैक्सीन शामिल नहीं है?
बताओ कौन सा शामिल नहीं है? क्या हो जाएगा इसमें? मेनिनजाइटिस शामिल नहीं है, ठीक है। इंद्रधनुष में जो कितने कलर होते हैं, इंद्रधनुष में कितने रंग? सात रंग। तो इसके अंदर कितनी? सात घातक, सात घातक बीमारी, सात घातक बीमारियों की वैक्सीन के लिए इंद्रधनुष मिशन चलाया गया था। उस मिशन के अंदर इस वाले को नहीं रखा गया, मेनिनजाइटिस को नहीं रखा गया। ये क्या है? ये दिमाग की जो झिल्ली होती है, दिमाग की झिल्ली पर क्या होता है? सूजन। दिमाग की झिल्ली पर क्या होता है? सूजन आ जाती है इससे, है ना। दिमाग की झिल्ली पर क्या हो जाती है? सूजन आ जाती है इससे, मेनिनजाइटिस से, ठीक है। चलिए इसका आंसर दे दो। आईयूडी सम्मिलन का सबसे आम दुष्प्रभाव है। आईयूडी जो होता है, है ना, ये बताओ, आईयूडी इंटरनल यूटेराइन डिवाइस, ठीक है, इंटरनल यूटेराइन डिवाइस, क्या दुष्प्रभाव है उसके? हम्म, चलो क्या हो जाएगा? ब्लीडिंग, ब्लीडिंग होती है। क्या होती है? ब्लीडिंग होती है, ठीक है। चलिए भैया, और यह है आपकी क्लासेस का टाइम जो यूट्यूब पर लगती हैं, ठीक है। और टेस्ट के बारे में मैं आपको और फ्राइडे को जानकारी दे दूंगी, फ्राइडे के दिन मैं आपको जानकारी दे दूंगी, अ, इसकी टेस्ट के बारे में कि टेस्ट किस प्रकार से होंगे और क्या-क्या उसमें चीज़ें नई ऐड की गई हैं, है ना। और उसके अलावा कूपन कोड आप अप्लाई कर सकते हो महिला, अ, महिला वाले उसके लिए। हम्म, ठीक है। चलो फिर मिलते हैं अब भैया नेक्स्ट क्लास में। अब बजे ना पाँच, हाँ अब शांति पड़ी होगी दिल में कि भैया एक घंटे बहुत मुश्किल से हमने mcq लगाए हैं, दिल पे पत्थर रख के, है ना, मोमबत्ती जला के पढ़ाई की एक घंटे आप लोगों ने, ठीक है। थक तो नहीं गए ऐसे घूमते घूमते, ऐसे लिखते लिखते, ऐसे कंटिन्यू बोल बोल के थक तो नहीं गए, है ना। चलो बहुत मेहनत करते हो, हैं, बहुत मेहनत, मतलब एक घंटे मतलब कैसे ही निकालते होगे चल चल के, हैं, बोल बोल के एकदम, ठीक है। हाँ कल से कुर्सी ले लेना, कुर्सी लेके पढ़ना कल से, ठीक है। चलो ठीक है, चलो भैया ऐसे ही हंसते रहो, मुस्कुराते रहो। फिर मिलते हैं कल चार बजे इसी टाइम पर। जय हिंद, जय भारत।